साल 2016 खत्म होने को है ये साल जहां कुछ बॉलिवूड आक्टर्स के लिए ब्रेक अप का साल रहा वही इस साल कई आक्टर्स ने अपने हमसफर भी चुने प्रिके जिन्जा और विला मातोंकर और विपाशा बासु जैसी कई और आक्टर्स ने इस साल साथ फेरे दिये साल 2008 में आमिर खान की फिल्म गजनी से बॉलिवूड में डेब्यू करने वाली एक्टर्स असिन ने इस साल की शुरुआत में 19 जन्मरी को माइक्रो मैक्स के को फाउंडर रहुल शर्मा से शादी कर ली ये शादी क्रिश्चन और हिंदू रीतीरे बाजो से हुई असिन और राहुन की मुलाकात अक्षे कुमार के जर्य हुई थी और इसलिए इस शादी में अक्षे सबसे खास मेहमान बनकर पहुँचे थे असिन ने अपनी शादी से पहले अपनी सर्वी वर्ग कमिट्मेंट्स खत्म की और फिनाल उनका फिल्मों में वापसी करने का कोई इरादा नहीं है असिन की आखरी बॉलिवोड फिल्म All Is Wealthy असिन की शादी के कुछ दिन बाद ही पृटी जिन्टा की शादी की खबर आई पृटी ने 29 फरबरी को लोस एंजलिस में एक प्राइवेट सेरिमनी में अमेरिकन सिटिजन जीन गोड़िनव से शादी की गुपचुप तरीके से शाधी करने के बाद फ्रीटी ने 13 माई को मुंबई में एक रिसेप्शन पार्टी दी जिसमें बॉलिवुट की तक्रीबन हर हस्ती शामिल हुई प्रीटी जिन्टा की तरह ही उर्मिला मातोंकर ने भी खुपचुप तरीके से तीन मार्च को उम्र में करीब 9 साल छोटे मोहसिन अक्तरमीर से मुंबई में शाधी कर ली मोहसिन कश्मीरी बिजनिसमैन और मॉडल है उर्मिला की शाधी में उनके परिवार के कुछ खास लोगों और बॉलिवुट से सिर्फ उनके दोस्त और पैशन डिजाइडर मनीश मलोत्रा ही शामिल हुए थे उर्मिला की शाधी की खबरे भी तबी सामने आई चमनिश ने उन्हें सोचल नेट्वोक इन साइट ट्विटर पर शाधी की बधाई दी उर्मिला मादोंकर की शाधी को कुछ ही दिन होए थे कि फिर विपाशा वासु और करन सिंग ग्रोवर की शाधी की खबर आई विपाशा ने इसी साल 30 अप्रैल को करन सिंग ग्रोवर से शाधी की करन फिल्म और टीवी आक्टर है और ये उनकी तीसरी शाधी है विपाशा और करन की मुलाकात करन की डेब्यू फिल्म अलोन की शूटिंग के दोरान ही हुई थी असिन, प्रिटीजिंटा, उबिला हातोंकर और विपाशा की शाधी की बाद इस साल मई में एक्टरस अमरिता राव की शाधी की खबरों ने सभी को हैरान कर दिया अमरिता आरजे अन्मोर को पिछले साथ सालों से डेट कर रही थी और आखेकार दोनों ने शाधी कर ली ये एक डेस्टिनेशन वेडिंग थी जट थाइलैंड में क्रिश्चन रिती रिवाजों से हुई इन सभी अक्रिसेस के बीच पिर्म बॉडिगार्ड ने सपोर्टिंग डोल में नजर आई अक्रस हेजल कीच ने भी 30 नमपर को शाधी की ये शाधी इस साल हुई सबसे बड़ी शाधियों में से एक थी क्योंकि हेजल ने जिने अपना लाइफ पार्टनर चुना वो कोई और नहीं बल्कि इंडियन क्रिकेटर युवराज सही है युवराज और हेजल ने पहले चड़ी कड में सिक्रिती रिवाजों से शाधी की और फिर गोवा में 3 दिसंबर को युवराज हेजल के घर फिर बाराग लेकर पहुचे गोवा में हुई ये शाधी इस बार हिंदू धर्व के अनुसावर गुई